नमस्कार दोस्तों, Ultimate Health and Home Remedies चैनल में आप सभी का स्वागत था, Ultimate Health and Home Remedies आपकी सेहत का खयाल बखू भी रखता है दोस्तों, आद में आप लोगों को कुछ ऐसे वर्काउट बताऊंगा जो आप लोगों को खड़े रहकर करना है और साथ ही आप लोगों की जो बैली फैट है, उनको रेड्यूस करने में आप लोगों की हल्प करेंगी तो ये सभी वर्काउट जो है, वो 40 सेकंड के रहेंगे और इन सभी वर्काउट में आप लोगों क्या जो बैली है, वो कॉमन रहेगा कि belly fat को reduce करना है, visceral fat को कम करना है, subcontinuous fat को कम करना है, metabolic rate को increase करना है, cardio increase करना है, यह सभी जो है इसमें सामिल रहेंगे, first workout जो है आप लोगों के सामने है, binding hand, standing crunch मैंने इसको नाम दिया है, और यह 40 seconds तक आप लोगों को करना है, तो इसके लिए आप लोग खड़े रह जाएए, और खड़े रहकर अपने दोनों हाथों को आपस में bind कर लीजे, उसके बाद में chest के पास आप लोगों को रखना है, अब आप लोगों को अपनी एक knee को, यानि की एक घुटने को उपर उठाते वे, मोडते वे, जो है, just विपरीत कोहनी की और लेकर आना है, ठीक है, तो यह आप लोगों का 40 seconds का workout है, और इस workouts अगर आप लोग देख पा रहे हैं, तो upper belly जो है, lower belly की और जो है, एक दूसरे की squeeze कर रहे है, आपस में एक दूसरे को push कर रहे है, अब आप लोगों के पास जो है, वो resting time है, 10 seconds का resting time, इन सभी exercises के बीच में आप लोगों को मिलेगा, resting time complete होत और उसके बाद में सामने दोनों हाथों को रख लेना है, जैसे कि आप लोग high knee exercise करते हैं, अब जो cross leg है, यानि कि cross hand और cross leg को आपस में leg को उठाना है, और जो आप लोगों का pair के जो toys हैं, उनको आप लोगों को किस से touch करना है, आप लोगों को हाथों से, हाथों के जो आप लिया है, उनसे आपस में touch करना है, तो इससे भी आप लोग अगर देखेंगे, तो आप लोगों को जब आप लोग अपना pair उठाते हैं, तो उपर की ओर तो आप लोगों की जो belly है, वो आप लोगों पर engage रहती है, तो इससे आप लोगों को फर्क महसूस होगा, belly को reduce करते ह resting time आ चुका है, resting time complete होने के बाद आप लोग चलें next workout की ओर, यानि कि तीसरे workout की ओर, high knee exercise है, high knee exercise कार्डियो के लिए बहुत जाद अच्छी होती है, इसको करने के लिए आप लोगों को दोनों हातों को सामने रखना है, और उसके बात में एक जगाए पर ही, आप लोगों को अपनी घुटने को मोड़ते हुए अपने चेस्ट की ओर लेकर आना है, तो थोड़ा सा आप लोगों को normal low impact exercise की तरह ही इसको रिट करना है पहले, लेकिन अगर आप लोग इसमें जब perfect हो जाए, तो आप लोगों को इसमें थोड़ा सा रन जो है, आप लोग थोड़ा तेज आप लोगों के लेक्स जो है, आप लोगों के बटक्स जो है, या आप लोगों के जो ग्लूट्स है, वो अच्छे भी बन सकते हैं, नमबर फॉर exercise के हम लोग बात करते हैं, इस exercise का जो नाम है, वो है spider man plank, spider man plank को आप लोग कैसे करते थे, आप लोग एक प्लांक पोजिशन लेते थे, उसके बाद में आप लोग जो है, सेम पैर को सेम हाथ के कहनी से आप लोग तच करते थे, बस इस exercise को आप लोगों को खड़े रह करना होता है, जैसा कि वीडियो स्क्रीन कर आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि तीन लड़कियां हैं, और आपस में जो पीछे क जो गर्दन के पीछे है, उसमें हाथ आप लोगों को टच करने हैं, अपनी कान के पास रखने हैं, अब थोड़ा सा लेफ्ट साइड में जुकते वे कोहनी को घुटने से टच कीजिए, और फिर राइट साइड में जुकते वे कोहनी को घुटने से टच कीजिए, तो ये व नमबर फिप्त वर्काउट के और 40 सेकंड के लिए साइड लेग रेज पाम टच इसका नाम मैंने रखा है साइड लेग रेज पाम टच और ये लेफ्ट साइड का आप लोग पर उठाएंगे और लेफ्ट साइड के पाम के और टच करेंगे देखे इस परकार की exercise है और इस परकार की exercise आप लोगों के glutes को बहुत अच्छा कर सकते हैं और side का जो fat है आप लोगों का जिसे हम लोग belly fat का pass वाला जो fat बोलते हैं या love handle का fat बोलते हैं ये आप लोग reduce कर सकते हैं बहुत जल्दी तो यह exercise भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी है, खड़े रहकर यह आप लोगों करनी है, तो belly fat reduce करने के लिए या standing abs exercise भी आप लोगों से treat कर सकते हैं, जैसा कि आप लोगों को पता है कि 5 exercise complete हो चुकी है, resting time आप लोगों का चल रहा है और आप लोग जो है अपनी figure को दे है, इसमें आप लोग देखे, squat position ले रहे हैं, उसके बाद में आप लोग left side या right side दोनों में, आप लोग पहले left side के और kick लगाएंगे, उसके बाद में squat position लेके आप लोग राइट side के और kick लगाएंगे, यह exercise भी आप लोगों को 40 seconds के लिए करनी है, और अगर आप लोग इ बैटते हैं और उखड़े होते हैं, और side में किक लगाते हैं, आप लोग देख सकते हैं कि love handle का जो fat है, वो इससे कितना जल्दी reduce हो सकता है, तो side का fat reduce करने में आप लोगों को आसानी मिल सकती है, abs को tone पनाने में आसानी मिल सकती, resting time आ चुका है, अपने आपको देख सकते ह हैं, आइने में rest कर सकते हैं, muscles को मजबूती देने के लिए rest कर सकते हैं, इंची टेप से आप लोग जो है, अपना figure जो हुसे test कर सकते हैं कि कि कितना size में कम हुआ है, next exercise हम लोग चलते हैं, squat spider man plank standing position, squat साथ में करना है, और spider man plank भी आप लोगों करना है, अभी अभी आप लोग के side fat वो कितना जल्दी reduce होता है, तो इसे belly की जो rectus abdomen है, आप लोगों की muscles, वो engaged रहती है, आप लोगों के glutes की muscles है, medius और maximus muscles, वो engaged रहती है, hamstring muscles है, वो engaged रहती है, तो ये भी आप लोगों के 40 second का workout आप लोगों को करना है, अब resting time चल रहा है, तो हम लोग नवी exercise की और सलते हैं, नवी exercise में standing cross crunch, बहुत अच्छी exercise है, ये dancing step भी आप लोगों treat कर सकते हैं, कि एक just whip, विप्रीथ हाथ वाली पोहनी को just आप लोगों के दूसरे leg की जो पैर का जो भूटना है, उससे आप लोगों को touch करना है, तो इसे आप लोग 40 seconds के लिए आप लोगों को exercise करनी है, औ और 40 seconds complete होने के बाद हम लोगों को rest करना है, लेकिन जब आप लोग देखेंगे कि armpit का fat भी reduce होगा, आप लोगों का cardio भी मजबूत होगा, आप लोगों की जो कोहनी है, आप लोगों की जो thighs muscle से वो भी जादा strong बनेगी, तो कितने benefits आप लोगों को इस exercise से मिल सकते हैं, वो अब है standing side leg raise with palm touch आप लोगों को करनी है, जैसा कि आप लोगों के साथ क्या था, वही आप लोगों को right leg के साथ करना है, और अपने दोनों हातों को आपस में फैलाना है, और state position, constant position में आप लोगों को रखना है, उसके बाद में आप लोगों का जो right वाला पैर है, उसे उठा अगर touch हो तो ठीक है, नहीं touch हो तो कोई बात नहीं है, लेकिन raise जितना कर सके अपने पैर को उतना आप लोगों को उठाना है, तो इससे आप लोगों की जो glute muscles हैं, वो जादा increase रहती है, और side का fat reduce करने में आप लोगों को help मिलती है, और अब फिर से आप लोगों के पास आ इतनी है, जितनी देर आप लोग कर सकें, तो दोस्तों ये पूरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, मुझे जरूर बताएएका, comment करके आप लोग मुझे बता सकते हैं, और even आप लोग मुझे comment तो करेंगे ही, like भी करना आप लोगों को इस वीडियो को करना है, और comment प् परकार के exercise चाहिए है, तो प्लीज मुझे comment जरूर कीजिए का, और share कीजिए का इस टूडियो को Instagram, Facebook, WhatsApp जहां पर आप लोग share करना चाहें, धन्यवाद,